सीताराम दोस्तों, ये देखिए आज हम निशोथ की जड़ लेने आए हैं। निशोथ पहचान लीजिए, देखिए दो कलर की रहती है, एक सफ़ेद रहती है और एक काली। तो काली तो दुर्लभ है, ये सफ़ेद प्रजाति वाली निशोथ है। इसको हम आज लेने आए हैं और इसकी बेल ढूंढते ढूंढते ये देखिए हम यहाँ ढूंढ पाए हैं और उसकी खनाई चल रही है। उसको हम निशोथ की जड़ को निकाल लाएँगे। कुछ इस प्रकार से निशोथ की जड़ है, निकलती है और इसको हम सुखा कर रख लेंगे। यह बात और कफ में बड़ा अच्छा इसका रिजल्ट मिला है। और दोस्तों, यह ताज़ी अगर हम ले आते हैं तो बहुत ही कारगर इसका रिजल्ट देखने को मिलता है। ये हल्की दस्तावर है, इसलिए बात व्याधि को ख़त्म करता है। इसका हम पाउडर करके अगर तीन किसी के दर्द हो शरीर में या फिर बात की समस्या हो तो इस पाउडर को हम इसका पाउडर जो है तो दो ग्राम, एक ग्राम की मात्रा में गरम कुनकुने पानी से जो है तो अगर लेते हैं तो दस्त हमारा साफ खुलता है, पाचन प्रक्रिया का विकार ख़त्म होता है और बात व्याधि का शमन करता है, गैस का भी शमन करता है। यह बहुत ही लाभकारी है और इसकी मुख्यतः पहचान इसकी जो तना है वह तीन कोनों का रहता है। और दोस्तों, यह जंगलों में अक्सर आपको आसानी से देखने को मिल जाएगी। मेरा वीडियो बनाने का उद्देश्य आप तक जानकारी पहुंचाना था और हमारे शास्त्रों में इसके बहुत सारे प्रयोग बताए हैं। दोस्तों, अगर आपके आसपास लगी हो तो ज़रूर इसका इस्तेमाल करें। धन्यवाद दोस्तों।